अलो फ्रेंड्स मैं संदीब आज बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो बना रहा हूं क्योंकि कुछ अपने परसनल काम भी थे और कुछ मेरी स्रेटेंट थी जिसको मैं कर रहा था तो मैं इधर वीच वीडियो नहीं बना पा रहा हूं लेकिन आप कोशिश मैं कर रहा हूं कि पर वी एक वीडियो आप लोग के लिए मैं लेकर हूं और मैं रिसेटली कुछ टॉपिक्स भी आप लोगं के साथ शेर करने वाला हूं जो आप लोग कमेंट करके मुझे कि वो topics अब कौन-कौन से cover करने हैं जो जिसकी demand ज्यादा है कि वो topics में one by one करके cover करता रहूंगा और पीछे भी कई लोगोंने मुझे कुछ suggestions दिये थे तो मैं कोशिश करूँगा one by one वो सारे suggestions मुझे मिले थे topics के वो मैं करके जल्दी जल्दी उन पर videos बना और आप लोगों की जो भी उस पर उन videos से help वोट पाए वो हम करेंगा तो फिलाल आज का जो topic हम लोग discuss करने वाले हैं वो M580 के software बगरा का तो हम लोग सब discussion basic हम लोग कर रही चुके हैं लेकिन हमने अभी तक hardware के बारे में कुछ भी नहीं समझा कि hardware कैसे लगाते हैं उसकी configuration क्या करते हैं पीछे कई calls और कई mails में पास आये हैं सब उसी में problem उनको आ रही थी कि वो M580 के साथ communicate नहीं कर पा रहे हैं तो कुछ basic problems उनके साथ आ रही थी hardware end पे भी तो मैंने decide किया कि सबसे पहले मैं आपको M580 के hardware के बारे में कुछ ब्रीफ कर दूँ उसके बाद हम one by one उसकी configuration पर चलेंगे और M580 Retendant System को कैसे कैसे कहां hardware में configure करना पड़ता उसके software में कैसे configure करते हैं वह हम step by step चलेंगे तो आज का जो topic शुरू करने से पहले आप लोगों से पस एक request है कि वीडियो अच्छा लगे तो comment करके जरूर बताएं और इसको आगे definitely share करें और वीडियो अच्छा लगे तो like जरू करें क्योंकि वीडियो देख सब लोग रहें और लेकिन उसमें likes थोड़े कम आते हैं आप लोगों के likes की वाजय से कुछ videos हमारे भी आगे बढ़ते हैं और उसकी भी कुछ values बनती है तो अगर आप लोगों के वीडियो पे likes आते हैं तो हमें भी उस पे थोड़ा सा support मिलता है और हम जल्दी जल्दी वीडियो बनाने के लिए और सोचते हैं तो आज का फिलाल हम अपना वीडियो start करते हैं सबसे पहले अभी आप यहां पे configuration देख रहे हैं जो पीछे जो भी मैंने वीडियो बनाए उसके लिए मैंने configuration सबसे बनाई हुए थी तो पहले हम hardware की बात कर लेते हैं M580 का जो hardware होता है मैं पर सभी hardware है नहीं बट मैंने उसकी कुछ photos आपके लिए आर्रेंज करी हैं इस तरीके का M580 का कुछ hardware रहता है सबसे पहले अगर आपको hardware लगाने से पहले रहते हैं जब आप यह देखेंगे अगर software में देखेंगे यह हमारी रैक है रैक में यह हमारा hardware है M580 का processor इसको इस रैक माउंट करने से पहले यह हमारे दो स्लोट लेता है अभी भी आप configuration देखेंगे जैसे 0 और 1 यह दो स्लोट लेता है और इसी तरीके से आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे आपर दो स्लोट इसके आते हैं इसको अगर मैं back side से दिखा पाऊ तो इस तरीके का कुछ इसका slot रहता है ऐसे करके slot रहते हैं इसके और सबसे पहले इसके मैं आपको model number समझाना चाहता हूं अगर M580 returnant system है तो इसका model number BME H58 करके रहता है और अगर हम stand-alone processor की बात करते हैं तो वहां पर P जैसे यहां पर P58 आ रहा है यानि यह हमारे stand-alone processor होता है और जहां पर H की बात आ रही होती है तो सबसे पहले आपको अपने जो भी hardware आप यूस कर रहे हैं उसका model number भी पता होना चाहिए कि कल को अगर आप मेरे से भी support लेते हैं तो आपको hardware at least पता होना चाहिए अगर आप किसी को hardware बताएंगे तभी आपको उसके level पे support मिल सकती है और कभी भी आप देखिए hardware के जहां पर EH58 2040 आपको दिखा ही जारा है इसके top वाली side पे यह तो front end हो गया मैं इसके top end की बात कर रहा हूँ जब आप top से देखेंगे तो वहां पे svpv करके भी कुछ values होती है उसको भी आपको ध्यान से देखना चाहिए उसके भी बहुत values है ठीक है तो अब यह तो रही hardware की मैंने basic जो उसकी configuration है वो पहचानने के लिए next सबसे पहले अगर आपको rack प प्रोसेसर को एक name पहले define करना होता है जैसा कि आप यहां पर अभी एक यह circle देख पा रहे है a and b यहां लिखा हुआ दिख रहा है तो दो प्रोसेसर जो होते हैं उनको rack पे mount करने से पहले उनकी naming करनी ज़रूरी है तो आप वो naming कैसे कर रही जाएगी इसके back side पे पहले आप प्रोसेसर को rack से बाहर निकालेंगे back side पे इस तरीके के आपके पास एक knob होता है जो अगर आप up side पे कर रहे हैं जैसे अब यहां पे picture में देखेंगे up side पे यानि a हो रहा है तो अगर आपने knob को up side पे set कर दिया तो यह a पे हो गया और अगर आपने c को right side पे set कर दिया तो यह B हो गया यह naming आपको करने बहुत जरूरी है अधर वाइस होता गया है कि जो भी काम करने जारते हैं वह दोनों प्रोसेसर एक साथ अगर मांट कर देते हैं तो अगर अगर क्या प्रोसेसर में प्रोग्राम डालने की कोशिश करते हैं वह होता नही हैं दोनों कांटर्ट करने लगते हैं क्योंकि दोनों की naming ए हो जाती है अगर दोनों प्रसेसर ए नेम से हैं तो हाम पे confusion create हमेसे. जैसे Likewise, अगर दो persons same name की हैं और हमें पीछे से अगर किसी को call करते हैं, तो दोनों कि एक्षली किस पर्सन को हमें बुलाया गया तो पहले रैक पर माउंट करने से पहले आपको उसकी नेम करना पड़ेगा उस आड़ यह का ए और बी इस तरीके से नॉप को सेट करना पड़ेगा उसके आद आप रैक पर मौंट कर सकते हैं और जैसे ही आप उसे मौंट कर देंगे तो यहां पर आपको एक रैट कलार का मार्क दिख रहा है तो जब भी यह अगर आपने जिस प्रोसे तो B वाली light green होगी और A वाली off होगी यह आपका display होता है M580 का जिसमें आपको different चीज़ें कई सारी मिलती है जैसे एक run की light है यह green permanent healthy होने चाहिए यह permanent healthy होती है यह आपका processor run mode में है IO की light होती है यह अगर red है that means की आपके कही ना कही system में IO में error है यह remote run आ जाता है कि आपका system remote का run है के नहीं है फिर इसी तरीके से कई सारी चीज़ें और आती है अब यहां पर अगर आप एक चीज़ और देख पहेंगे primary और stand by दो यहां पर आपको all मिल रहा है कि आपका यह present यह जो processor भी run कर रहा है जैसे a on है और इसकी primary वाली light green है यह प्रोसेसर इसमें primary है और जो बी वाला है वो stand by position में पहली चीज़ तो यह हो भी इसके remote ios होते हैं जो मैं आपको पहले software में भी दिखा दूँ जो हम लोग internet ios बनाते हैं अपने यह देख पा रहेंगे ecra 312 इस तरीके के हैं और इसमें यह देखिए इस तरीके के दो नोब दिखाई के रहे हैं अब यह दो नोब का क्या है यह इसकी naming कैसे आती है इसकी naming आप कभी विध्यान से देखेंगे यहां पर जो side में left hand side पर one दिख रहा है यह naming यहां पर हम set करते हैं तो अगर आप picture में देखेंगे तो यहां पर दो नोब है तो यह हो गया आपका once और tense दो चीज़ें यह आपकी लिखे होती हैं यहां गया आपका once यहां गया tense अब यहां पर one लिखा हुआ है तो tense वाली value आपने zero कर दी और once इसको rotary switch को आपने one पर गुमा दिया ऐसे अगर यह rotary switch अगर मैं इसको यहां पर 10 कर देता हूँ one की जगा one zero set कर देता हूँ तो यहां पर मुझे tense में one करना पड़ेगा और once में zero करना पड़ेगा और tense में one करना पड़ेगा इसमें भी ऐसे कई सारी हमाई LED होती हैं जैसे run अगर यह है permanent on है यानि हमारी healthy condition में है अगर हमारी blink कर रही है that way stop mode में आ चुका है या इस यह configuration में आपके नहीं है ठीक है अब इसमें भी हमारे तीन टाइप के हमारे processor RIOs होते हैं यह हमारे three ether port का होता है यह service port होता है दो हमारा ring architecture बना हमने के लिए होता है अब अगर मैं software में आपको दिखाओं इदके इस तरीके का है यह service port होता है जिसे हम directly इसको configure कर सकते हैं इसकी भी हमारी IP पहले से predefined होती है जैसे इसमें three IP लिखी होई है three IP डालके आप इसको configure कर रहा है और इस से related जो भी हमारे different settings है यहां पर define करी हुई है यह आपके hardware की चीज़ें जो basic आपको काम करने से पहले power on करने से पहले आपको system देखना है अब इसमें जो CRA है यह भी हमारे different different types के होते हैं वो भी एक बर मैं आपको थोड़ा सा बता दूं एक होता है E CRA अगर आप इसका model number आप चेक करेंगे तो यह काता है BME CRA और यह काता है BMX CRA तो आपको यह देखना है कि आप जब भी जो processor लगा रहे हैं वो कौन सा CRA लगा रहे हैं क्योंकि कई बार लोगों को यह confusion हो जाता है वो लगाते BME है लेकिन यहां से BMX select कर लेते हैं यह अगर BMX लगाया है तो BME select कर दिया तो भी आपको वो CRA power on ही नहीं होता है कई बार तो यह आपके rack आपने different लगा दिया है यह BMX यह BME की rack है BME की rack में आप यह देखेंगा दो-दो slot लगे हुए हैं और BMX की जो rack होती है उसमें single single slot आते हैं तो यह चीज़ें hardware में जब भी आप configure करें सबसे important चीज़ें यही है कि M580 का सबसे पहले आपको naming सही करनी है उसकी configuration आपको सही करनी है जैसे M580 का यह एक service port होता है यह जो second port है यहां पे M580 का हमारा configuration ACM backup हम दोनों में डालते हैं और जो इस processor की IP होती है उसी की just next IP आपके different processor की हो जाती है जैसे 19168 10.1 इसकी है और जो आपका second processor होगा उसकी 19168 10.2 अब by default हो जाती है यह आप यहां पे देखेंगे में IP address ही आजाता है यह जो इसका जो इसका जो ही second port है यह second port और जो दूसरा प्रोसेसर as it is identical आपके system पे लगा होगा यह और यह second port आपस में joint हो जाएंगे with RJ45 की cable हमारी लगेगी cat6 cable वह one to one connect हो जाएगी second to second port पे फिर एक नीचे आप यहां पे यह point देख रहे होंगे जहां पे fourth arrow बना हुआ है यहां पे भी आपका एक हमारा connector लगता है जिसमें हम land cable एक cat6 cable लगाके प्रोसेसर में directly connect करते हैं यह हमारा hot strand by वाला portion होता है यह hot strand by हमारा एक दूसरे को communicate कराता है और यह आला जो है second point हम second point हम connect करते हैं जो हमारा आपस में ring बनाता है तो इसलिए यह confusion नहीं होना चाहिए नीचे वाला भी हमारे लिए important है क्योंकि यह हमारा एक दूसरे को processor को clear करता है कि हमने tendency में connected हैं कि नहीं है और इसका data exchange इसी processor के through होता है और जो यह दोनों point है यहां के through हम ring बनाते हैं अब सबसे पहले हम इसका second और दूसरे processor के second को वापस में connect कर देते हैं hardware में फिर यह जो third point है आप यह third point उठाके इस ECRA के second point में लगाएंगे then यह जो third point है यह अगर second PCRA लगा हुआ है तो आप उसके second point में लगाएंगे और उसका जो third point है वो निकालके next CRA अगर लगा है तो उसके में और जो last CRA होगा last CRA का जो third point है वो उठाके आप second वाले processor के third वाले point पे आप connect करेंगे अभी आज मैं आपको just चीजें बता रहा हूं बाद में इसकी मैं आपको एक वीडियो और एक architecture कैसे है वो भी मैं आपको कोशिश करूँगा अविलेबल करवाँगा या अगर possible होगा तो मैं इस वीडियो के साथ ही उसकी कुछ attachment भी आपको लगा दूँगा ताकि आपको वो चीजें समझ में आ जाएं तो यह हमारे hardware की जो configurations है वो ऐसे करके रहते हैं यह अगर बीच में आपकी कोई भी केवल कहीं से connection हटता भी है तो अगर बीच में आपकी कोई भी केवल कहीं से connection हटता भी है तो भी आपका totally ring system बना रहेगा और आपका data एक दूसरे से exchange होता रहेगा तो यह रही है आपकी hardware की अब हम बात कर लेते हैं कुछ software पर तो इस तरीके से हमारा software और यह बना हुआ है configuration बनी है इस configuration में आके हम कुछ basic चीजें देख लेते हैं इसके हम ethernet point को पुल लेते हैं यहां पर आके security पर आके बिल्ट आ जाता है उसके आज मैं इसे बिल्ड कर दूँगा और यह यह अभी हम simulation मोड में चला रहे हैं यह वह कैसे पता क्योंके प्रोग्राम को दालेंगे तो एक प्रोसेसर एट है टाइम आउन करेंगे तो एक प्रोसेसर एट है टाइम करें सबसे पहले आपको यह चीज़ें सब मिलने वाली है यहां पर यह टीज़ पी यह आपको ग्रीन कलर में रहेगा प्राप यह सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इसको करने के आज हम यहां पर एक से डाउन्लोड प्रोजेक्ट करते हैं प्रोजेक्ट आपका ट्रांसफर अने लगा है यह प्रोजेक्ट आपका ट्रांसफर होने के बाद इसके अलेविमेंटरी भी रेलूल में आएंगे इस प्रोजेसर क्यों अब ले जाते हैं अब इस प्रोजेसर से रिलेटेड जो भी स्टेटस है यह मैंने पहले की वीडियो में बता दिया है आप सारे स्टेटस यहां से देख सकते हैं इस प्रोजेसर का क्या स्टेटस आता है यहां पर अभी तो यह सारे कुछ एरर में आपको दिखा रहा है हम यहां पर आएंगे इसकी एनिमेशन में इसमें कुछ और भी इसकी कॉन्फिगरेशन आपको मिल सकती है इस प्रोजेसर की कोई मेमोरी इस कहां एड करानी हो पीछे वाले पोर्शन में था ना हम यहां पर आते हैं सबसे पहले हम और रिष्ट्रेंट भाई देख रहे हैं यहां पर हम यह दिखा रहा है कि हमारा लोकल जो प्रोसेसर वह स्टॉप हो रखा है रिमोट वाला जो है वह हमारा अन्नों में हैं अप्लिकेशन मिस्मैच अन्नों है क्योंकि अभी एकनेक्टेड नहीं है और हम स्म हम इसे नॉर्मल मोड में चलाएंगे हार्डवेर के साथ चलाएंगे तो यहां पर कॉन सार रहा है पील्सी ए है भी है वह आपको यहां क्लियर की जगा पील्सी ए भी लिगके दिखाएगा रिमोट स्टेटरस आपका ट्रू है कि फॉल से वह पूरा प्रॉपर वे में आप अगर हम रियल टाइम क्लॉक यूज कर रहे हैं तो आपको एक चीज ध्यान देने वारी बात है कि हम लोग प्रोग्राम तो डाउनलोड कर देते हैं अगर हमें लाप्टॉप की टाइमिंग कुछ डिफरेंट है तो यहां पर आपको टाइम डिफरेंट मिलता रहता है तो उ अपने सब्सक्राइब डिफरेंट डाइम डालके यहां से अपडेट कर सकते हैं वो और जब टाइम डिफरेंट यहां पर आ जाएगा अब इस टाइम डिफरेंट के हिसाब से आप अपने M580 में RTC को यूज करा सकते हैं तो यह कुछ basic points थे जो hardware से related थे जो मैंने कहा कि आप लोगों को पता होना चाहिए इसी में कुछ points और आते हैं अगर आप यहां पर online modification इंटर और stop mode करतेते हैं तो अभी अगर मैं आपको दिखा हूं कि मैं अगर कोई भी configuration hardware में मैं कोई एक प्रोसेसर को यह इंपूर्ट में डिसेबल करना चाहता हूं इसे वैलिडीट करता हूं तो मैं पास मैसेज आता है you must build this modification of do you confirm the modification यह बोला कि आपको offline करना पड़ेगा तो अभी फिलाल मैं हटा देता हूं कि मैं इसको चेंज करने अभी दूसरे तरीके से करूंगा ताकि मैं इसकी configuration भी online चेंज करता हूं अभी मैंने हटाया हुआ है तो मैं इसकी configuration online चेंज नहीं कर सकता हूं मैं online इसको वैलिडीड़ इसको भी हमें रेडी करना पड़ेगा प्रोग्राम बिल्ड करना है क्योंकि मैंने अभी आपकी वह online configuration वाला point आप डाला है इसमें आपके पास और भी कई सारे points आपते हैं कि अगर program आपको mismatch है तब आपका system चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए अब क्या चाहते हैं कि अगर यह में अलग program है भी में अलग program है तो क्या तब भी आपका system run करना चाहिए तो क्या है allow logic mismatch गर आपकर देंगे तो आपकर उससे आपके सारे system काम करेगा क्योंकि कई बार हम लोग प्रोग्राम ट्रांस्वार नहीं करते ही प्रोसेसर पर ऑनलाइन चेंज करके हम लोग काम कर रहे हैं तो अभी हम इसको डाउनलोड कर दे रहे हैं पहली बार मैं को आफ-लाइन चेंज करने के लिए उन्होंने बोला था और अपकी बार मैं इसको अपसे नेबल कर देता हूं और इसको डिसेबल कर देता हूं कि अपकी बार में पस कोई मैसेज नहीं आया कि आपको आफ-लाइन करना ही पड़ेगा इस बार इसने मेरा ओनलाइन चेंज ले लिए तो यह कुछ चीज़े हैं जो हाड़वेर और शॉफ्टर दोनर एंड पर आपको पता हूं चाहिए अधर्वाइस पाइड डिफॉल्ट ुइस्टर चलाते हैं तो जब भी हम अपना सिस्टर डाउन्दोड करता है लेकिन अगर आप हम पे वह टिका देते हैं तो अप कॉन्फिगेशन भी चेंज करते हैं तो वह भी आपका ऑन-लाइन चेंज हो जाए अधर्मीद करता हूं आज का वीडियो आपके लिए कुछ यूस्फुल रहा होगा hardware point of view से अब आज की वीडियो में मैं बस इतना ही अभी चाहता हूं कि आप hardware को समझें और कुछ वीडियो अपने और जल्दी लाँगा कुछ अच्छे topics के साथ तो आप अपने topics वीडियो के comment section में जरूर डाले और उस पर मैं कोशिश करूंगा जितनी जल्दी पर भी एक वीडियो अटलेस्ट आपको देखा हूं और मैं पास कई लोगों ने demand करिया कि so machine और या के structure machine expert पर भी कुछ हम वीडियो बनाएं लाइक 241 262 और 251 218 जैसे प्रसेसर पर काम करने के लिए तो उस पर भी मैं वीडियो ले के आँगा और साथ ही साथ हमें हमें हम कैसे काम करते हैं हम जीनीस कैसे बना सकते हैं मैं उस पर भी आपको काम करूंगा मुझे support करने के लिए बस आपको वीडियो को like करना है share करना है और comment section में अपने feedbacks देने तो अब मैं कोशिश करूंगा as soon as possible मैं आपके लिए वीडियो ले क्या हूं आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं जल्दी कुछ अच्छे और बड़े topics के साथ कर दो